प्रसंटेश के शावाल पढ़ रहे थे अगे पढ़ लेंगे और मैंसुरेशन प्याधारित हम पढ़ भी रहे थे छत्रा मिती प्याधारित तो हमने प्रशन लिखना आपको किसी वर्ग के एक संबाहुत्रिवुच के एक संबाहुत्रिवुच के भुजा में 20% की कमी कर दी होगी तो आएए इसको हल करते हैं और आगे भढ़ते हैं यहां पे कह रहा है कि एक संबाहुत्रिवुच के भुजा में 20% की कमी करनी है यहां पे हमने यह देखा कि पहले यह मान लेते हैं कि उसका अच्छे तरफल अपने आप में 100 जैसा कि हमें भी पता है कितना था असी बड़ा 100 हो जाएगा क्या हो जाएगा ? असी बता सौ हो जाएगा । स we knowеро AreघLS को हम ने कहा है तो पता चला माइनस च्छतिस तो वो 36 पर्षन की कमी होगी क्या होगी 36 पर्षन की कमी होगी यहां तक कि प्रषनों को हम लोगों ने कल पढ़ लिया था थिक तो हमने क्या देखा कि यहां तक कि जो प्रषन की सिरीज थी वो हम लोगों ने पढ़ लिया था यह एक तरह से पुन्दा भृत्ति करा दी अब हम लोग इसके आगे पढ़ने जा रहे हैं अब जो टॉपिक हम पढ़ेंगे अब जो मध्याय पढ़ेंगे वो आप के सब्सक्राइब होगा जो हमारी क्लास स्टार्टिंग से देखते आ रहे हैं यह उनके लिए रामबाण होगा जिने गणित नहीं आती जिने गणित से ड़ लगता है उनके लिए यह क्लास सबसे ज्यादा की फायती होगी तो चलिए शुरू करते हैं अब एक नया टॉपिक स ट्रिज्यामें एक वर्ड की तृज्यामे 1977 50 टी गया है एक वर्ड की ट्रिज्हामें चैनिती परच्टकिंद और दिटार दिजए तो इसके छित्वल में कितने麼 पर्सेंड की बृद्धी होगी एक सवालाँ लिखेगा एक सवाल हमने क्या लिखा कि जो आर है उसमें क्या करना है प्लस तीस पर्सेंड की बृद्धी करना है दूसरा प्रशन से लिखेगा एक प्रशनों लिखेगा एक प्रशनों लिखेगा एक ब्रित के ब्यास में पहले हमें क्या देखा आर में कितना बढ़ाया प्लस 30% बढ़ा दिया गया अब अगला प्रशन लिखेगा एक ब्रित के ब्यास में 30% की ब्रिधिकर दी जाए तुसक कोई लोग लगबग गलत करेंगे शमोत है एक बृत की तरज्या में 30% की बृत्धि कर दी जाए और इसके ब्यात दूसरा प्रस्ट में है एक बृत की द्याओं सवें 30% की बृत्धि कर दी जाए तो आपको गली थना बताना है क्या दोनों के चhofiddorar समान हों भी होगी कोई डोनotte होता है आर प्लस आर बराबर ड होता है चुकि आपको ही पता होगा हमें भी पता है 2 अब आर इसकोल 2 दी होता है और हम यह जानते हैं दी आर बराबर और बराबर डी बाई टू डी माने ब्यास डी जहाँ पर ब्यास है और जहाँ पे त्रज्जा है अब सोचिए मैंसुरेशन के सवाल को हम लोग परसेंटेश से लगा रहे हैं और आप बताएए जल्दी से कमेंट करके जो लाईब है जल्दी कमेंट करके बताईए जल्दी कमेंट करके बताईए मैं प्रस्ण को रिपीट कर रहा हूँ इतना आसान है इतना आसान है कि यकीन मानिए आपको गणिस ज़्यादा सरण कोई सलही ने लेगा हमने क्या देखा कि एक बृत की त्रिज्या में 30% की बृत्धी की गई तो उसके छित फल में कितने परसन की बृत्धी होगी जबकि दूसरी तरफ क्या रहा है कि एक बृत्धी की ब्यास में 30% की बृत्धी कर दी जाए तो उसके 6 फल में कितने परिशन की बित देऊगी मुझे खाली तना बताईएगा कि उत्तर बराबर आएगे कम होंगे जादा किसे कम है ज़्यादा जल्दी से बताईएगा त्रिजे वाला जादा होगा त्रिजे वाला कम किसी भी ब।त का जो च्छित्रफल था वो अपने आप में क्या था 100 अब कह रहा है, उसके त्रिज्या में तीस पर्शन के व्रिद्धी होगी, तो गुडे 130 बटा 100 फिर गुडे 130 बटा 100 होगा मैंने आपको एक बात बताया था जब कभी भी च्ट्रफल पूचे और एक ऑभुजा अगर दी हो तो उसका गुड़ा अपने आप दो बार करेंगे जान समझेगा कि कभी भी अगर चत्रफल पूछे और एक बार दिया हो तो उसका गुड़ा हमें दो बार अवस्य करना है चाहे वो वर का पूछे अلا सब्सक्राइब को करेंगे तो अहाँ पर न हे कि यहां पर इखेसे की दूनिया की हर पर परसुया की अधरी टा Next कर दिया ऐसा नहीं करना है हर वस्तु अपने आप में 100% होती है त्रिज्जे अपने आप में 100 और ब्यास अपने आप में 100 इसलिए दोनों को एक ही में अथर्ट पे लगाएंगे वो इसके लिए अलग नियाम नहीं है है so, so dc famine यह 0 इससे यह 0 इससे तेरा गुढ़ेत तेरा करेंगे तेरा गुढ़े तेरा करेंगे तो क्या हो जाएगा एक सो उनहत्तर होगा तो यह हो जाएगा प्लस उनहत्तर परसेंट की ब्रिद्धी क्लियर हुआ कौंसे जहां से को देख लीजएगा इसका जो एंसर होगा वह क्या होगा उनहत्तर होगा 69 सेभी लोग ध्यांचे देख लीजएगा और ऑल इंग क्लास के लिए 630634367 पर वर् मौने चैनल को यहां चल्य लीजए सब्सक्राइब है को बिद्धे होगा जैसे इसी चाहरी आप दिये प्रिच्चा इंत करें कि और रिगने वह तो मगर्युस्ट तो दुगना कर दीजेगा ब्यास है तो आधा कर दीजेगा परसेंटेज में ऐसा कुछ नहीं होता सवाल में ऐसा होता है परसेंटेज के थियरी में ऐसा नहीं होता अब लोग को जरा बताएगा जितने लोग को समझ में आ गया कमेंट करके बताएं जितने लोग को नहीं समझ सके और जोड़कर पर सके ठीक है इसकी इसकी कर लेजे इसकी हो गया अब आगे पढ़ाया जाएं अभी हाथ से कॉंसर्ट के लिया चलिए अब आगे लिखेगा अगला प्रशना अगला प्रशना एक बृत्य की एक बृत्य की एक बृत्य की तरज्या को एक बृत्य की तरज्या को सौ परसन बढ़ा दिया जाए तो एक बृत्य की तरज्या को सौ परसन बढ़ा दिया जाए तो उसके छेत्रफल में कितने परसन की बृत्य होगी चलिए सब लोग कमेंट करके बताएं एक बृत्त की तरिज्याग में 100% की बृत्धी कर दी जाए तो उसके चेट फल में कितने पृत्षत की बृत्धी होगी सभी लोग कमेंट करके जवाब देंगे सभी लोग प्रशन को हल करेंगे हल करने के बाद अपने उत्तर कमेंट सेक्षन में जरूर देंगे चाहें वो यूटूब पर लाइब देख रहे हैं चाहें वो इस्टाफ पर लाइब हैं तो आप लोग इसका जवाब दीजेगा सभी को शेयर कर ये क्लासagar आपके लिए लाइब चल लेते हैं अभी सबी लोग बते हैं जल्दी से सभी लोग जल्दी से कमेंट करें के बताई हैं सभी लोग जो आईए एस पश्नो को हल करते हैं लोग कह रहा है कि एक बृत के त्रिज्या में 100% की बृत्धी कर दी जाए अगर उसकी त्रिज्या में 100% की बृत्धी की जाए तो क्या हो जाएगा 100 प्लस 100 तो क्या हो जाएगा यह होगा आपका 200 बटा 100 फिर गुड़े 200 बटे 100 क्लियर यहां तो मुझे लगता है किसी का भी गलत नहीं होगा अब देखें 100-100 से कड़ गया यह लड़ू इससे यह लड़ू इससे कड़ गया अब उपर 200 दुना 400 बचाएगा अब यह बताइए अब 400 परसंट होगा कि 300 अब हमें जानते हैं पहले वो 100 था अब कितना हो गया 400 तो माने कितने परसंट के भृद्धी होई तो आपने पाया क कि प्लस 300 से प्रत्र तुशत की बृद्धी होई यहां से किसी ब् Ricky कोई दिक्कत कोई शमस्या हो तो तो कमेंट करके आप किसी प्रकार की किसी कोई दिक्कत हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं आप को धाले पढ़ लिजीएगा फिर मापसे सारी बाते करेंगे पहले हम अप सब्सक्राइब करेंगे अब एक कॉपी कॉलम लेकर पहले तयार हो जाएए पहले पढ़ लीजिए कि ठीक है कि चली आगे देखते हैं अगले प्रश्ण की तरह बढ़ते हैं यहां से होगे काउंसेट के लिए अब अगला प्रश्ण लिखेगा अगला प्रश्ण लिखेगा 300 प्रश्ण समझ में आ गया सबको चली अब प्रश्ण लिखेगा अगर यह सारा कॉंसेट समने आ गया अचली लिखेगा एक ब्रित के ब्यास में एक ब्रित के ब्यास में एक ब्रित के ब्यास में दो सो पर्सन की ब्रिद्धि कर दी जाए दो सो प्रिशत की बृद्धि कर दी जाए तो उसके छित्रफल में कितने प्रिशत की बृद्धि होगी कमेंट करके आप जवाब दीजेगा फटा फट जो भी लाइट देख रहे हैं और आप देख पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, ठीक है, तो कैसे लगेगा बताई, जल्दी से comment करके बताई, यह हल करके बताई, जली लिए सभी लोग कमेंट करके बता हैं। यह मैंने कहा ना पहले ब्यास और त्रिज्जा में बहुत ज़्यादा उल्जेंग नहीं तो कि पर्सेंटेज में सब अपने आप में समाने जैसे अगर आप एक महिने में 20,000 कमाते हैं, मैं एक महिने में 5,000 कमाता हूं, तो आपक में 10% के ब्रिद्धी होगी, तो 5,500 होगा, और आपके अगर होगी, तो कितना होगा 10% ब्रिद्धी होगी तो, पताए, 22,000 होगी, तो आपका अपने में ब्रिद्धी, मेरा अपने में ब्रिद्धी, तो पर्सेंटेज में कोई मतलब नहीं होता, जब उसकी वैलू होती है, तब तो मतलब होता है कि जब value नहीं रखी जाती तो उसके percentage में कोई race मतलब नहीं होता आराम से लगाइए मैं इस बात की guarantee लेता हूँ कि हर इस ब्यक्ति को mathematics समझ में आने लगेगा हर इस ब्यक्ति गड़ित आसान लगने लगेगा जो इस race के लिए तया है कर एक है के लिद्धि नहीं हमने देखा एक बृत्र के ब्यास में एक ब्रृत×2 ब्यृत honour के बिद्धी कर दिए मैंने पहला उसके चित्र फल क्या था पहला उसका अपने हाँ में तो पर इसे इसां क्योड़े तीन सो जाएगा, सो प्लस दो सो बटा सो, फिर गुले, तीन सो बटे सो, उमीद कर रहे हैं आपको मेरे दोरा पढ़ाई जाने वाली गलित धीरे धीरे करके समझ में आ रही होगी, आ रही होगी तो ये मेरे लिए बड़ी बात है, ये लड़ो इससे, ये लड़ो इससे, ये उपर तीन तरह का नव, तो नौ सो हुआ, तो नौ सो परसेंट, पहले सो परसेंट था, अब छित्रफल, नौ सो परसेंट हो गया, तो कितने परसेंट की व्रिद्धी हुई, तो आपने पाया, सो से जादा है तो ब्रिद्धी, सो से कम है तो कमी, तो ये क्या हो गया, प्लस 800% की व्रिद्धी हो गई तो मतलब जितने लोगों ने 800% बताया उन सभी के शवाल पूरी तही के शही है पूरी दरस क्या है शही है अब हमें ज़रा कमेंड करके बताये जो लोग भी लाइब देख रहे हैं मैं सभी बताये क्या आपको जो मैं पढ़ा रहा हूं क्या हो समझ म आया या नहीं आया तो ठीक है यूदि इसके बात की टॉपिक फिर चेंज होगी फिर अगले दिन और टॉपिक चेंज होगी इसी तरह से करते रहेंगे और अपको परसेंटेश का पूरा निचोड़ कराएंगे कम सकम परसेंटेश की जो क्लास चलेगी वह 10-15 लेक्षर हो स यह milk सबाइब ता कि यह होगा अब यह सवाल करीनल बोल लहां यह आखरी सवाल होगा इसके बाद मैं क्या पर्ढ़ेंगे पर लास्ट प्रस्षुण पर लिजएगं और एक वर की भुजा में 50% की कमी कर दी जाए तो इसके छित्र फल में कितने प्रत्सत की कमी होगी जल्धी से कमेंट करके सबी लोग बताएग अगर आपको लग रहा है तो फिर शेयर कर दीजेगा एक वर्क के भुजा में 50 पर्शन की कमी कर दी जाए तो उसके चत्रफल में कितने पर्शन की कमी होगी बहुत यासान है इसके बाद हो लोग आयतन पढ़ेंगे यहाँ पर क्या होगा मानोज का चत्रफल पहले कितना था 100 था फिर गुड़े किया अब क्या हुआ उसके चत्रफल में कमी होई कितनी कमी होई 50 यह हो जाएगा पच्चास बटे सो फिर गुड़े 50 बटे सो क्लियर यहां तक 100 100 से कड़ गया यह लिटोई से कैंचे। पाँच पच्चे पचीश अब यह बताइए यह पचीश सो से जादा की कम कम है कितना कम है तो पता चला 55 的 किसका उत्तर होगा माइनेस 75% की कमी होगी उसके 6 रफल में 75% की कमी होगी अब अगर आज किसी को doubt कोषिदी को समस्ता ओ पूछ सकता है इसके बाद 2D आकृती खत्म अब हम लोग बढ़ेंगे 3D आकृती के तरफ किस आकृती के तरफ 3D आकृती के तरफ बढ़ेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो यहां तक जितने लोग को समझ में आ गया वो कमेंट करके बता दे और उसके बात नहीं तो फिर उने धिकत हो सकती है ठाल ह Gray पर अब अनलों 3D आग्रिदी के तरब बढ़ेंगे चलिए, अब हमें जो बढ़ेंगे उसका नाम है थ्रीडियाकृती, फ़ले थ्रीडियाकृती के बारे में जान लेते हैं, जिसमें तीन चीजे होती है, एक तो लंबाई होती है, चोडाई होती है, और उचाई होती है, उससे हम क्या कहते है, थ्रीडियाकृती, करती है फिर आगे बढ़ेंगे यहां पर गन कि यह हो गया आपका घन ठिक घन घनाब फिर क्या होगा यह हो गया आपका यह हो गया गोला ठोस घन घनाब है घन है गोला है फिर आते हैं हाँ पर बेलन फिर है संखूँ कि अब सोचिए कितनी बढ़िया चीज आप पर्सेंटेज पढ़ेंगे और आपको आश्चेर होगा यह मिन्सुरेशन के सवाल एक एक लाइन में आप लगाएंगे यह सपना नहीं है यह हकीकत होने जा रहा है अभी लोग कहेंगे रहे यह तो खली कह रहे हैं लगा के दिखा मैं तो बताऊंगा और आप लगा के दिखाएंगे मैं तो बताऊंगा और आप हल करके बताएंगे एक-एक लाइन में लेकिन कुछ बाते ऐसी हैं जो आपको याद रखनी है समझनी है सोचनी है जैसे जहां पे छेत्रफल कहता था अगर हम पर एक भुजा दी गई होती थी हम लोग क्या करते थे जहां पर एक भुजा दी गई होती थी वहां पर हम क्या करते थे हम अपने याप दो भुजा निकालते थे क्या करते थे दो बुजाय कर लेते थे लेकिन आयतन में जहां देगा जहां पर थीडिया करते हैं वहां पर हम तीन भुजाय रखेंगे कितनी तीन भुजाए और यह सारे सवाल चुटकियों में लगेंगे आपको आश्चर हो रहा होगा आए देखिए इसके बारे मैं बता दू जैसे यहां पे घनाब दे दिया है घनाब में तीन होती है लंबाई चोड़ाय उच्छाई होती है कि लिए यह कि जालें हुए जाए अब गोला तो आइत आपको नहीं रखना कि गोले के तृज्च्या में या बयास मैंने भी बता इसमें कोई दिकत नहीं करना है है गोले के त्रिज्य में या गोले के ब्याथ में बीस पर्षण की ब्रिद्धी होगी तो गोले के आयतन में हितने पर्षण की होगी तो तीन मार को ला करना कुछ Kap 1 c मैं यह नहीं बाइब सब्सक्राइब' क्योंकि तीन यूनिट को मिला करी, क्योंकि तीन यूनिट को मिला करी आयतन होता है, मैं एक एक जामपल दे रहा हूँ, आप लोग समझेगा जैसे, कह दिया जाए कि एक बेलन के त्रिज्या में 10% की ब्रिद्ध की गई, और उसके उचाई में 20% कमी की गई, आप क्या करेंग कि इसकी जो त्रिज्जा होगी, वो दो बार लिखेंगे, जैसे 10 का, 110 बटा सो, 110 बटा सो, फिर उचाई एक बार, उचाई एक बार होगी, तोटल आपको यूनिट तीन बार लिखना है, क्योंकि मैंने पहले बताया कि जहां पे भी यह आयतन करने जा रहे हैं, और आयतन मे हम जो कि चे, इससे आसान क्या होगा, ठीक है, एक बार इसके सकीन सोट क्लिक करनेघे, हो सकता है, आपके काम में आज shady, 630, 634, 635, 267, इसकी लिखेगा एक घनाव के लंबाई में 10% की ब्रिद्धी कर दी जाए चौडाई में 20% की ब्रिद्धी कर दी जाए तथा उचाई में 30% की ब्रिद्धी कर दी जाए लंबाई में 10% की ब्रिद्धी चौडाई में 20% की ब्रिद्धी तथा उचाई में 30% की ब्रिद्धी कर दी जाए तो इस प्रकार उसके आयतन में कितने परशंड की ब्रिद्धी होगी कर देखते हैं को पहले में हल करता हूं अपने सीसे से बताता रहा हूं दुनिया की हर वस्त वपने आप में 100% होती है उसकी लंबाई में 10% के बिद्धी कर दी जाए तो क्या होगा? गुडे 110 बटा 100 फिर उसकी चौड़ाई में 20% की बिद्धी मने 120 बटा 100 क्या हो जाएगा? 120 बटा 100 फिर गुडे? फिर गुड़े उसकी उचाई में 30% तो फिर क्या हो जाएगा एक सव तीस बटा सव अब आईए इसे हल करते हैं काट कर चेक करते हैं बहुत यासान सवाल है सोचिए एक लाइन में लगा लेंगे ये पूरा 100 से के लिए इसका लट्डो इससे के लिए इसका लट्डो इससे के दाओन अब वह्या कितना एक पताईए में एक सुचो क्याति अंट इससे की में इसलिट उप है इस थो काफ जिएक उब इसका चीएक उट मित्वालवट मिंट इस बटाक कित द staff कितना आएगा माली अवला पुम्यों नदे कि यह गुडागरे कितना आएगा तक गुडागरे मात है गुडा कितना आएगा ऐगा जो लाईब हैं भी गुडागरे पता हैं हमें पुडा करना अबाग गुडे ग्यार एकसो ठीक होगा ? 132 गुड तेरा 132 गुड अम आपनों की भरुशे रहेंगे तो लगा लें 132 गुड तेरा करेंगे तेरा दुना 26 49 41 43 का 13 गुड यह बटा 10 हो गया मतलब 171 दसमालोग 6 यह 100 से कम है ज्यादा यह 100 से कम है ज्यादा ज्यादा है कितना ज्यादा है तो भीया यह प्लैस 171 दसमालोग 6 परसेंट तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा कि लिए रुग आप लोग का किलियर हुआ सोचिए इतने दर ए प्रिश्न को आप लोगोंने आसानी से लगा लिया अब अगला प्रस्ट अब अगला प्रस लिखेगा अगला प्रस इसके ठीक बाद अगला यह आकरति आप लोगो को मैंने बता आया है यह आपको पूरा समझ में लेंगे तो यह आपको असानी से लग जाएगा ठीक है हो गया चलिए आगे लिखेगा अगला प्रश्म इसके बाद अगला प्रश्म लिखेगा एक घन के भुजा में एक घन के भुजा में बीस प्रत्सत की ब्रिद्धि कर दी जाए तो उसके आयतन में कितने प्रत्सत की ब्रिद्धि होगी एक दम एक लाइन में आपको लगा कर बताना है एक लाइन में इसका उत्तर बताना है आप लोग लगाएंगे तो ठीक है तो मैं लगाता हूँ क्या रहा है ध्यान सुनिएगा फिर से मैं कह रहा हूँ एक घन के भुजा में बीस पर्संट की ब्रिद्धि कर दी गई तो हमने पहले तरीका बताया है माना उसका आयतन अपने आप में सौ था फिर गुड़े जब एक बार दे और आयतन पूछे गुड़ा कितनी बार करना है तीन बार चेत फ़ल पूछता तो दो बार ये मैंना आपको बता दिया कहीं वार कि यो जाएगा एक इस वीस बट्टा सव फिर गुड़े एक सव वीस बट्टा सव फिर गुड़े एक सव बीस बट्टा सव इंद नियो काओ किसी को अब हम क्या करेंगी से दिवाट कर गया में ते यह लड़ू यह लड़ू से कट गया यह दो लड़ू कह इसका अब उपर बचेगा बारह गुडे बारह मतलब बारह गुडे बारह गुडे 12 बटा 10 12 क्यों किसी को याद है? मुझे याद है 1728 यह हो जाएगा 1728 बटा 10 एक अगर में दसमनों गएगा क्यों हो जाएगा? यह हो जाएगा 172.8 100 से कम है जादा? जादा कितना जादा? 172.8 इसका उत्तर क्या होगा? 72.8 इसकी इंसोटे लीजिएगा एक लाइन में आपने इसका उत्तर बता है एक लाइन में ना कोई यक्स माना ना कोई वाई माना कुछ नहीं माना बस एक लाइन जो हम लोग पढ़ते आ रहे हैं उसी लाइन पे उसी बेहाइब पे इस सारे प्रशनों को हमाल करते चाहिए मनि एक बार अप लेक्टर दिखेंगे इस्तिय लेक्टर सभी को करम से दिखेंगा यह नहीं कि वीडियो नमबर 1 देख लिया आब पांच देखेंगे फिर 2 देखेंगे फो 3 ऐसे नहीं होगा एकदम क्रम से दिखेंगा मेरी गरिंटी है गणित से ड़ तो दूर हो जाएगा और अच्छे से सीख लेंगे और साथ ट्रिक मतलब इससे सरल तो पढ़ी नहीं पाएंगा इतना भी सरल गणित होता है यह आप सीखेंगे पढ़ेंगे लगाएंगे अपने आप जानेंगे इस वीडियो को सेयर करिएगा जो जहां भी लाइब देख रहेंगा जो फेश्बूक पर देख रहें फेश्बूक पर शेयर करें यूटूब पर देख रहें यूटूब पर शेयर करें अब आगे बढ़ते हैं अगले परस्ण की तरह अगला परस्ण लिखेंगे यहां से क्लियर हुआ अगला परस्ण ल झाभ कर दी जाए ये गास में दस पर्शन की कमी कर दी जाए तो उसके आयतन में कितने प्रत्सत की कमी होगी क्लिए हल्गर क्वता हैं एक घुला है थोस होता है अभीमत के के अच् reasons 3 ंक क्यों उत्र मैंने कुई याद करना है कि आपने ट्रिक आची आपको याद रहना चाहिए मतलब जो मैंने आपना तरीका आपको चब जाना चाहिए और मेरी क्यांटी है मятьं सुझेशन का इस तरह का सवाल मुश्किल से आप 10 15 second में 10 15 एक लाइन लही देखी कि अंली कि कमेंड कर रहे हैं वो कितने लोग को समझ में अगर आपने वीडियो को भी लाइक नहीं किया तो लाइक कर लिजेगा अगर आपके पैसे ना कटे तो ठेक आपको लग रहा कि पैसे कट जांगे तो मत करें अई देखिए इसको हलकते हैं यह बता है कितने लोगों को जो मैं पढहा रहा हूं समझ में आ रहा है यह थे बाए यहाना ऊदन पहले अपनेवस्ट है गूड गो ला को तीन बार लेकना मैंने बताया था जब कोई एक तो कैसे लिखेंगे यहां पर हम इसे लिख सकते हैं कितना अगर 10% कमी का है न तो यह 90 बटा 100 क्या मैं इसका घाते तीन यहां लिख सकते हैं मैं आप से पूछ रहा था मैं द्रदर आओ ट्रिक सिखार देखे आप अगर मेरी क्लास को लगातार पढ़ रहा है तो मैं ट्रिक को लगातार बढ़ाऊंगा न मैं इसको क्या 90 बटा 100 कि घाते तीन लिख सकता हूं इसका मतलब में बादाब्डू से कड़ दिया अब्ड़ाबर करोंगा तो 100 प्रे-फाट करद से गुड़े हैं 72.9% यह 100 से कम है कि ज्यादा 100 से कम है ज्यादा कम कितना कम तो पता चला यह है आपका सत्त माइनेस 27 दस मुलो एक परसेंट इसका एंश्वर होगा ऐसे भी हम लगा सकते थे सेम तरीका था कि भाईया इसको हम लिखते स्व गुड़े 90 पटा स्व तब उतना ही आता कलकुलेशन और कम कर दिया आमने आपका 90 पटा 100 पटा सो फिर आमने दिखाया कि सारे हाँ पे सोब सॉच्व से क्यंसील यह लट बूस्ट यह लट बूस्ट यह लट बूस्ट इस 729 फिर बटा 10 फिर 72 दस मलों नौ फिर आपका आगे आएगा फिर माइनस सब्ताइज दस मलों एक परसे किलियर सब्सक्राइब लेकिन अब यह मेथाड को सौर्ट करते चलिए इससे क्यों होगा आपकी समय एनर्जी दोलों बचेगी किसी कोई डाउट किसी कोई समस्या कमेंड करके पूशकते हैं मैंने आपको बताया था चाहे ब्यास बड़े चाहे त्रिज्जा बड़े आपको कुछ नहीं करना है कोई खुरापात नहीं करना है कोई भुरापात आपको नहीं करना है कोई भुरापात नहीं करना है नहीं यह तो यहां पर तिर्जा का नित्या तो ब्यास का अज़र कुछ भी नहीं आपको एक लाइन से चलते चलना है जिस लाइन पर लगाता कर्शा चल ले थे और लेप पढ़िए इसको कि इसको स्कीन सॉट कर लिजिए हो गया अब अगला शवाल एक गोले की तर्जा में एक गोले की तर्जा में दस प्रसत की ब्रिद्धी कर दी जाए एक गोले की तर्जा में दस प्रसत की ब्रिद्धी कर दी जाए एक गोले की तर्जा में दस पर्शन की ब्रिद्धी कर दी जाए तो उसके आयतन में कितने पर आपको लग रहा हुआ कि मैं बहतर पढ़ा रहा हूं तो आप शेयर करिएगा अगर आपको लग आपको लग रहा नहीं पर द्राइब तो लाइक करिएगा और नहीं तो अपना समय बरबात मत करिएगा व्हें कि कि आपके लिए समय सबस्यादा महत्यपूर्ण है और एक अभ्यति की जीवन में सलेक्षन के लिए समय सबस्यादा माने रखते हैं तो आप लोग केवल केवल अपना बेश्ट दीजिएगा कि यहां ने देखा कि दे एक गोला है उसके चाहे ब्यास करता चाहति जाता उससे आसे कोई नदना नहीं आयतन के दिया न कि प्रimanajay कों समझे म्ठ खाल इतना समझे कि क्या कई तीन बर घुड़ा करना है क्या तनक है फिस अब से कितना बलाना है दस बलाना है तो 10 प्लस करेंगे गटा आःता तो 90 कितने बात करना था हम क्या करेंगे अब यहाँ पे हमने क्या किया 100 हो गुड़े, एक सो, दस बटा सो, कि घाते तीन कर सकते हैं, किसी कोई डाउट, किसी कोई डाउट, याज किसी कोई डाउट, नहीं है, यह लड़ू से कट गया, इसको तोड़ेंगे, तो भाईया, सो तो इसे रह जाएगा, फिर गुड़े, सो तो इसे रह जाएगा, फिर गुड़े, यह ग्यारए गुड़ा करेंगे, तो तेरा सो इकतिस बटे, एक हजा, यह दो लड़ू कट गया, यह क्या हो जाएगा, एक सो, टाहती दस मलो यह, तो कितना जादा बढ़ा, तो पता चला, प्लास, टाहती दस मलो एक बार से, क्लिय यहाँ किसी को दिकत या कोई समस्या हो, तो जल्दी से कमेंट करके पूछ सकता है, हम आपके जवाब जरूर देंगे, और हम आपको संतुष्ट करेंगे पूरी तरी किसे, गडित आपने पड़ी होगी, बहुत जगा पड़ी होगी, लेकिन इस तरह से ट्रिक, मतलब पानी नहीं होगे, इतने जल्दी कैसे मिलेगा, अब बताइए, हर परिच्छा में आपको हर सेक्षन मजबूत रखना होगा, अगर आप हर सेक्षन मजबूत नहीं है, तो रेश से बाहर नहीं हो जाएंगे, एक बिसे लेकर आप कब तक सेलेक्षन के लिए आगे बढ़ेंगे, आपको सभी बिसे में पारंगत होना जरूरी है, किस के लिए? नौकरी के लिए, किलियर? अब हम लोग जो आकृति पढ़ेंगे, वो आकृति है आपकी यह तो में, बेलन और संकू पर पढ़ेंगे, किस पर पढ़ेंगे? बेलन और संकू पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? प्रश्ण लिखेगा प्रश्ण लिखेगा कि एक बेलन की त्रिज्जा में एक बेलन की त्रिज्जा में बीस परसन की व्रिद्धी कर दी जाए एक बेलन की त्रिज्जा में बीस परसन की व्रिद्धी कर दी जाए बीस बोले थे दस बोले थे क्या भूल गया फिर से लिखेगा एक बेलन एक लिखे लिजे एक बेलन की त्रिज्जा में 20% की ब्रिद्धि कर दी जाए तो उसके उचाई में 20% की कमी कर दी जाए तो उसके आयतन में कितने पर्ज़ंट की तो उसके आयतन में ने कितने परस्षयत की प्रिद्धिया कमी होगी कि आप ऐसा पड़िए सवाल अगी में मिया जूजी अपने दिमाग से आपको बना आ तो जब सवाला बनाना से जाएंगे तो हल करना असांस है कि प्रश्न की भासा सीखना है गणित की जो लेंग में जो उसको आपको शीखना है और इकदम क्रम से अपड़ते चलिए यकीन मानिए गणित की सिरी जाग पे लिए सबसे बहता होगी है कि लिए हुआ है किसी को डाउट को समस्या हो तो पूसकता है जो भी जहां भी लाइब देखर हो शभी को शेयर कर दें और हमेंसे क्लास को टाटिंस से देखा करिए तब या समझ पाएंगे कि मैं क्या पढ़ा रहा हूं कैसे प्रारा हूं कि आपके काम का है या नहीं है कि अगने से विचन दुट नहीं का यह से देखर नोचler करें अगर सब्वलों मिंश्च करें परदेजर सब्सक्राइब नहीं कि दक्किन दक्तिंग आ लेकंण अ को वहांने तक मिफ मिस्वांने hamburger 501 तो मालेक 120 बट्टा 100 गुडे 120 बट्टा 100 फिर गुडे आप उचाई 20% कम 80 बट्टा इसी को हल करना है इसी को हल करना है यही समिग्राण आपका बना सोची इतनी आसान गड़ी बतला ही इन्य फार्मूला याद करना और कुछ नहीं याद करना अभी भी आप लोग को लग रह आप लिए आप फर्मूला यूज करते थे पाई रसको रहे अचे कुछ बुला गए कुछ नहीं आद करना है महले क्यां पर कुछ भी नहीं क्यों और क्यों आपको गड़ित में पूरे मार्क लाने के जिम्मदरी तो मेरी एक बारा कल्कुलेशन मजबूत कर लिजिए बस उ अधो या लड़ीशन से केंसील्न या लड़ीशन से कैंसiej या लेड़ीशन से कैंसील्न अब ऊपर का गुडा करना है तो गुड़ा करीらい тशोड़े रेंगे बहठा काम करेंगा या कंभित सफलो लगाना रहे तो बारा गुरे बारини एक सो चवभाली एक गुड़े आठ बटा दस कितना है गुड़नफल कोई कमेंट करके बता है जरा आप गुड़ा के बता है कितना है यह तो मैं ही कर लेता हूं चलिए आर्चोग बतीस आर्चोग बतीस तीन पैंटीस आठ एक का आर्टी ग्यारत मतलब एक सोप पंद्रह दस मलोग दो परशत की कम है ज्यादा है सो से कम है की ज्यादा ज्यादा कितना ज्यादा कि पंद्रह दस मलोग दो प्रशत की व्रिद्धी हुई एक सो पंद्रह दस मलोग दो प्रशत की व्रिद्धी हुई किलियर किलियर किसी कोई डाउट कोई समस्या है कि किसी कोई दिक्कत कोई समस्या हो तो ज संकू पर लेलते हैं उसके बाद आज की सेशन हमारी कतम हो जाएगी अब फिर हम लोग कल नए रिस्क की शुरुबात करेंगे लेकिन अभी चलेगा परसेंटेजी इतने अली परसेंटेज नहीं कतम होगा एक प्रस्णाव लिखेगा एक संकू की ब्यास में एक संकू के ब्यास में एक संकू के ब्यास में एक संकू के ब्यास में 20 परसेंटी कमी कर दी जाए तता उसकी उचाई में तता उसकी उचाई में तता उसकी उचाई में 10 परसंड की कमी कर दी जाए तो उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा सभी लोग comment कर रहेंगे देखे सब लोग टेली ग्राम पर जुड़े रहेंगे देली क्लास के आपको नाटिफिकेशन मिल जाएगी, ठीक, अभी पौने घंडे क्लास आपके चल चुकी है, तो ज्यादे लबी क्लास होती है, तो आप लोग देखते भी तो नहीं, देखिए यहाँ पर बहुत ही असान तरीका है, कि क्या किया, यहाँ पर माना क्या है, ठीक, भी, क्या है, माना शरू, अब गोड़े, तरज्ज्ज्ज ya यह भ्यास हो दोगार, कितना बढने क्लिए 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 ब्लाने क्लिए क्ला था, जर्ग पताई है, भूल गशे, पहले क्या क्लिए जर्झ कोई कंपन कर बता है, अज गए अफ़ट व्लस क्लिए जर्ट हो और संज परसेंटे सींद्ध सेंद्ध संदंध से आगिह === पर nossa, कि में भूला पर में बूला किया था मैं 20 कमी बोला था न गया याल जो लइस जल्दी बतां कि छेखे परनी 20 कमी बोला हं ठीक है कि यो जाएगा 800 belong उचाई भी, जो उचाई बोला था वो भी कमी बोला था अब इसको harassment करते हैं देखिए क्लास लाइब है इस वीडियो को बाद में भी देख सकते हैं अभी भी देख लीजिए अगर कुछ दिर बाद किसी टेक्निकल फॉल्ड हो जाता है तो आपको लाइब जैसा तो नहीं देखेंगा लेकिन लाइब ही क्लास रही है ठीक है हम आपकी प्रशन का जवाब बाद इस नौचच चंवन चंवन और तीन शन्तामवन बटा दस यह आए आपका पांद चेत्र बटा दस अज़ा ठीक है अब लोगों को सारा concept के लियर हो गया और आपने आसानी के साथ सीख लिया अगर अभी भी कोई कमी हो तो बताइए अभी वी कमी हो तो बताइए सौ से कम है कि ज्यादा इसको निकालने के बाद भी हल करते हैं ये गलती मत करिएगा कि इतना आगे तो इसका उत्तर टिक कर दे विकल्प में ये भी रहेगा लेकिन आपको याद रखना है सौ से कम है कि ज्यादा कम है तो कितना ज्यादा ये बात आपको हमेश्चा याद रख लिखेगा एक गोले की तृज्जा में एक गोले की तृज्जा में 100% की ब्रिद्धी कर दी जाए 100% की ब्रिद्धी कर दी जाए तो उसके छित्रफल में कितने पर्षंड की ब्रिद्धी होगी तो उसके छित्रफल में कितने पर्षंड की ब्रिद्धी होगी कमेंट करके बता यह उसके बाद आपको हुम और देंगे ठीक है यह हम लोग लगा देते हैं शवारिश को अब क्या होगा सो तो ऐसे रह जाएगा गुड़े दो घाते तीन है तो हो जाएगा आठ क्या हो जाएगा 800 मतलब 800 परसेंट है उत्तर क्या होगा प्लस 700 प्रसेंट की ब्रिद्धी आज सोचे किसी भी किताब में अगर आप पढ़ेंगे तो यह एक एक पेज में सवाल लगता है लेकिन आज आप लोगोंने इल्लेनी बिद्रगेज के साथ इतना आसान भासा में इतना सरल तरीका सीख लिया कि साथ आपने कभी सोचा भी नह कि अपने कभी सोचा भी नहीं होगा इतना सरल गडित हो सकती है में सुरे संका मैं जमेत्री जब पढ़ाऊंगा टेग्रामेंट्री पढ़ाऊंगा जब आपको तो आप यकीन नहीं मानेंगे कि आपको खुद यह विश्वास हो जाएगा कि गडित क्या इतना सरल है और इस सब्सक्राइब करना क्या था मैंने स्टार्टिंग बता दिया कुल आयतन सो होता है क्यूब का तरीका मैंने आपको बताई दिया था इसके पहले ही कि एक सवाल लोगेगा बस काम कथम उसके बादम नहीं हो समझाएंगे आज की से संग कथम हो जाएगा अरे 800 परसेंट आया 100 से ज्यादा काम आप लेट आया लगटा क्लास में डेली क्लास पढ़िएगा और सभी काद स्टार्टिंग से वीडियो नमर एक दो तीन चाहिए ये जगा क्रम से वीडियो नमबर एक वीडियो नमबर दो वीडियो नमबर तीन चार पांच क्रम से देखेगा तभी क्लिर होगा अब एक प्रश्णों लिखेगा एक संकू की त्रिज्या में एक संकू की त्रिज्या में एक संकू की त्रिज्या में एक संकू की त्रिज्या मे जबकि उसकी उचाई में 200% की व्रिद्धी कर दिजाए तो उसके आयतन में कितने प्रत्षत की व्रिद्धी होगी उसके आयतन में कितने प्रिशत की विद्धी होगी। इस सभी को शेर करिएगा। आप लोग लाइक करिए ना करिए शेर जिरू करिएगा। सभी लोगों तर पूचे लेगा। आप इसकी स्टेटस अपने फिस्बुक पे, अपने वाट्सेप पे, हर जगा लगाईए। पर्षण बढ़ाया। तो क्या हो जाएगा। 200 बटे-100 घुडे 200 बटे-100 मैंने तरीका बताया, मैं कहां से करता जा रहा हूँ। लेकिन उचाई को 200 पर्षण बढ़ाया है। तो क्या हो जाएगा? 300 बटे-100 हमने बोला है कि एक बेलन की तृज्या में 200 पर्षण के में कितने पर्षेंट की व्रिद्धी होगी यही सवाल में बोला था तो हमने क्या करना है इसे काटना है 100 से कंसील लड्डू लड्डू से कंसील यह लड्डू से कंसील इसका लड्डू से कंसील इसका लड्डू से कंसील इसका लड्डू से कंसील इसका लड्डू से कंसील इ किलियर कि समझ ना गया है तो आज की क्लास यहां पर आपकी खतम होती है एक प्रश्ण हम हम हुमवर के लिए देंगे और आप हुमवर करने के बाद आप उसका जवाब हमारे कमेंट सेक्षन में दीजिएगा यहां जबाब मत दीजिएगा उसके बाद प्रश्ण को हल जवाब दीजेगा जैसे मैं समझ उसके बाद जवाब दीजिएगा अधर मैं मैं थिन्जाना चाहर हूं मैं दो टॉपिक नहीं पढ़ा आपको जैसे कह दिया जा पैसाद़ कि और सुपिर आपको अच्छ है एक परसें लिख लिजेगा नैंतंतंप आगे हैं एक संखुओ के एक संखुओ के एक संखुनरी कि तृज्य में एक शंखुके तृज्य में फैरिए थो ह। पचास परसंड की कमी कर दी जाए, तता उसकी उचाई में 100% की ब्रिद्धी कर दी जाए, तो संकू के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अब इसको हल करिएगा, पढ़िएगा, समझिएगा, फिर उत्तर दीजेगा, मैं उमीद करता हूँ, आप सभी लोगी प्रश्ण का जवाब देंगे, इसका प्रश्ण का जवाब इस बार मैं नहीं दोंगा, कल से नई टॉपिक शुरू होगी, मतलब यह में सुरेशन का ध्य अगर आपको वीडियो समझ माया है, सभी को शेयर करिएगा, सभी जो भी आपके साथ है, और ओनलेइन क्लास से जुड़ने के लिए, आप लोग 630-634-367 पर वाट्सेप कर दीजेगा, टेलिग्राम है के स्टॉल करके, दुर्गेश सर्च करिएगा, बीना इस पेस दिए, इलर्निंग भी दुर्गेश से जुड़िएगा, दूसरी बात, हर वीडियो की लिंक आपको सबसे पहले टेलिग्राम पे मिलेगी, तागे कोई यह न कहे, सर मुझे नोट दिएकर सर्म नहीं मिला, सर मुझे समझ में नहीं आया है, दूसरा, अगर आपको क्लास जोइन करन इलर्निंग दुर्गेश है, प्लेइश्टोर से डौलोड कर सकते हैं, इलर्निंग दुर्गेश, अप्लिकेशन में अपने बात स्टॉल करके, आप अपने तहरी आगे जाए ले सकते हैं, ठीक है, तो यह क्लास आज आपकी यहां पे खत्म होती है, आगे, देखें आप लो दुर्गेश और हमार अप्लिकेशन ही रहनी दुर्गेश से जो प्लेश्टोर प्रवलब्द है, उसे भी आप डाउनलोड चरू करीजएगा, वेकि आप धिरेदर स्रीज आपकी वहीं पे मिलना सुरू होगा, चलते हैं, आपके साथ एक से एक कर्दम मिलाते हुए, ठीक ह बहुत धन्यवाद आपका, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट आप लग्ख